बच्चों, इस धरती पर रहने वाले सभी जीव, चाहे वो पेड़ पौधे हो, पशु पक्षी हो या मनुष्य हो, भोजन की ज़रूरत सबको पड़ती है। यानी जीवन जीना है तो उनको कहीं ना कहीं से ऊर्जा तो प्राप्त करनी होगी। और ये ऊर्जा हम किस रूप में प्राप्त करते हैं? भोजन के रूप में। हाँ, ये बात अलग है कि अलग-अलग जीवों की भोजन की जो आवश्यकताएँ हैं वो उनके प्रकृति, उनके शरीर के अनुसार अलग-अलग होती हैं। लेकिन कुल मिलाकर भोजन के द्वारा ऊर्जा को प्राप्त करने के बाद ही वो सही तरीके से अपना जीवन जी पाते हैं। यहाँ सबसे महत्वपूर्ण बात ये होती है कि भोजन को केवल पेट भर लेने तक ही सीमित नहीं रख सकते, बल्कि एक ऐसे भोजन की जरूरत पड़ती है जो पौष्टिक हो, यानी जिसे हम कहते हैं संतुलित आहार। यानी हम ये कह सकते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को एक सही स्वस्थ जीवन जीने के लिए संतुलित आहार की जरूरत होती है। एक ऐसा आहार जिसमें पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन, विटामिन और अदर जो मिनरल्स होते हैं वो उनको प्राप्त हो सके। लेकिन कई बार ऐसा देखा गया है कि हमारे देश के जो लोग हैं वो पेट भरने के लिए भोजन तो कर लेते हैं, लेकिन कई ऐसे कारण होते हैं जिनकी वजह से जो पौष्टिक तत्व उनको भोजन के माध्यम से शरीर में ऊर्जा लाने के लिए चाहिए होते हैं वो उनको नहीं मिल पाते। इसके कई कारण होते हैं, जिसे हम शुरू से ही पढ़ते आए हैं कि गरीबी, बेरोजगारी, भुखमरी, ये सारे ऐसे कारण हैं जिससे हमारे देश में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कुपोषण के शिकार होते जा रहे हैं। इन्हीं कारणों में एक बहुत महत्वपूर्ण और बहुत बड़ा कारण है भुखमरी, और भुखमरी के पीछे का एक कारण है समय का जो तेजी से चक्र परिवर्तित हो रहा है, असमय बारिश हो रही है। ये भी हमने देखा कि भारतीय कृषि जो है वो मानसून का जुआ है। कई बार मानसून अपने सही समय पर आ जाता है और अच्छी कृषि होती है, लेकिन कई बार हम ये देखते हैं कि जब बारिश होनी चाहिए तब बारिश होती नहीं है, और जब नहीं होनी चाहिए तो बारिश होती है। जून, जुलाई और अगस्त के महीने में हम अपेक्षा करते हैं कि बारिश होगी और अच्छी फसल होगी, लेकिन वो बारिश दिसंबर और जनवरी में होती है, जबकि जो फसल अच्छी हुई रहती है उसको भी वो खराब कर देती है। तो ऐसे बहुत से कारण होते हैं जिससे समय-समय पर देश में भुखमरी या अकाल की स्थिति झेलनी पड़ी। पहले भी हमने देखा, अगर हम बात करें सन 1980 की दशक में तो मध्य प्रदेश में जो अकाल पड़ा था, क्या स्थिति थी उसकी और उस समय जो लोग वहाँ पर जीवन जी रहे थे 80 के दशक में, कैसे उनकी स्थिति थी, कैसे वो सरवाइव कर पाए, कैसे वो अकाल के दौरान रह पाए। अगर हम बात करें वहाँ पर जीवन यापन की तो कई हजार लोगों ने वहाँ पर अपनी जान गंवा दी अकाल के दौरान, जब उनको भोजन और पानी नहीं मिल पाया। उस समय के कुछ लोगों के अनुभव को अगर हम आपसे शेयर करें तो शायद आप अकाल की स्थिति और भुखमरी की स्थिति को काफी अच्छे से समझ पाएंगे।
अकाल में कुछ नहीं पका, जिसको जो मिला वो खा जाता था। पेड़ की पत्ती, छाल, किसी भी चीज को पीसकर खा जाते थे। अकाल के समय जंगल की भाजी भी नहीं मिलती थी। अनाज बहुत महंगा था। पहले एक रुपए का पाँच किलो अनाज मिलता था, मगर अकाल में पाँच रुपए का एक किलो भी मिलना कठिन था। इसलिए लोग ज्वार की राबड़ी पीते थे। राबड़ी ज्वार को पानी में घोलकर उबालकर बनाई जाती थी। अनाज की कमी के कारण यह राबड़ी इतनी पतली बनाते थे कि जब थाली में लेकर इसे पीने बैठते थे तो घर के छत के डांडों की परछाई उसमें दिखाई देती थी। पेड़ों के तनों के छिलकों को बाजरे के साथ पीसकर रोटी बनाकर खाते थे। अनाज बहुत महंगा था। एक मुट्ठी दाना और मटका भर पानी पीकर जिए। पेड़ के सभी भाग को खाया, मिट्टी भी खाई।
आपने मध्य प्रदेश में जिस अकाल के दृश्य को देखा, ऐसी ही कुछ स्थिति बनी बंगाल में, जब वहां पर एक भयावह अकाल पड़ा और लगभग 30 लाख लोगों ने अपनी जान गंवा दी। हम बार-बार बात कर रहे हैं कि कृषि के क्षेत्र में सुधार हुआ, निरंतर सुधार हुआ, लेकिन ऐसे कंडीशन में बंगाल में भूख और अकाल की स्थिति क्यों निर्मित हुई? बहुत छोटी सी बात से कई बार जैसे हम बात कर रहे थे कि भारतीय कृषि जो है वो मानसून का जुआ है, कुछ ऐसी ही स्थिति बनी मौसम के खराब होने के कारण या मौसम के साथ न देने के कारण एक वर्ष वहां पर जो कृषि है वो बिल्कुल अच्छी नहीं हुई, यानी उपज बहुत कम हो गई। और उपज कम होने के साथ-साथ उसका जो मूल्य है वो बढ़ता जा रहा था। कुछ एक अफवाह भी ऐसे फैली कि लोगों के मन में ये डर आ गया कि लगातार ऐसी स्थिति अगर बनी रही तो हो सकता है भविष्य में उनको खाने की चीजें ना मिले। अब इसका लाभ उठाकर जो साहूकार व्यापारी थे वो इन अनाजों का संग्रहण करने लगे, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा उसकी कालाबाजारी करने लगे, उसको अपने पास वो रोक कर रखे कि जब अकाल की स्थिति आएगी तो उसको बढ़ी हुई कीमत पर बेचेंगे। ये स्थिति बहुत दुखदाई थी। दूसरी एक बात ये भी रही कि जो कृषक वर्ग था, क्योंकि उसके मन में भी ये डर बैठ गया था कि लगातार अगर ऐसी स्थिति बनी रही तो क्या पता कल को उसके पास भी खाने के लिए कुछ हो या ना हो।
तो उसने अपने से जो उसने फ़सल उत्पादित की थी, उसको भी बेचना बंद कर दिया। और एक तो परिस्थिति खराब थी, कृषि बहुत अच्छे से नहीं हुई थी, और दूसरी अफवाहों के चलते लोग इसकी कालाबाजारी करने लगे। वहाँ पर इस तरह से कोई एक्शन नहीं लिया गया उस समय कि ऐसे अफवाह या ऐसे कालाबाजारी की स्थिति को रोका जाए। और धीरे धीरे ये स्थिति इतनी खराब होती गई, इतनी खराब होती गई कि एक भयंकर अकाल और भूखे की स्थिति वहाँ पर आ गई और लगभग 30 लाख लोगों ने अपनी जान गंवा दी। तो कहीं ना कहीं ये बात भी ज़रूरी है कि अगर कृषि के किसी क्षेत्र में कहीं पर विकास की कोई संभावना है, कहीं पर परिवर्तन की कोई संभावना है, तो सरकार को वहाँ पर ज़रूर कोई ना कोई एक्शन समय रहते ले लेना चाहिए। तो देखा आपने इन बुजुर्गों के अनुभव और ये बोलती हुई तस्वीरें कितनी भयावह हैं। इससे ये बिल्कुल स्पष्ट हो जाता है कि आज हमको जो भोजन मिल रहा है वो कहीं ना कहीं जो कृषि के क्षेत्र में जो परिवर्तन हुए, जो क्रांतिकारी परिवर्तन हुए, उन सब का परिणाम है। और आज़ादी से लेके लगातार कृषि के क्षेत्र में जो बहुत सारी विकास की योजनाएँ बनाई जाती रही, उनसे हमारी जो आज की कृषि व्यवस्था है वो आज़ादी के बाद जो कृषि व्यवस्था थी उससे काफ़ी बेहतर है। आज़ादी के समय अगर हम कृषि व्यवस्था की बात करें तो बहुत ही निम्न स्तर की कृषि हमारे पास थी, क्योंकि उस समय ना तो हमारे पास उन्नत औजार थे, न उन्नत तकनीकें थी, न अच्छे बीज थे, और कहीं ना कहीं इन सब के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण ज़रूरत है आर्थिक दशा अच्छी होने की, यानी कि पैसे की, उसका भी अभाव था। और अगर हम बात करें दीर्घकालीन भूख या जिसे हम कह सकते हैं अदृश्य भूख, ये एक ऐसी स्थिति के बारे में हमको बताता है जब हमको लोगों को देखने से ऐसे लगता है कि वो पोषित हैं, यानी कि उनके जो आहार है वो संतुलित आहार ले रहे हैं, यानी उनको देख के हम ये नहीं बता सकते कि वो कहीं ना कहीं कुपोषण के शिकार हैं, लेकिन फिर भी उनके अंदर वो ऊर्जा, वो शक्ति, वो ताकत नहीं रहती जो उनकी आयु वर्ग के एक व्यक्ति के अंदर होनी चाहिए। यानी भोजन तो मिलता है, पेट तो भरता है और वो देखने में भी कुपोषित नहीं लगते, लेकिन कहीं ना कहीं उनमें संतुलित आहार का अभाव होता है। तो इस ये जो अदृश्य कुपोषण है, इसको दूर करने के लिए सरकार ने समय-समय पर काफ़ी प्रयास किए हैं। आगे हम इन प्रयासों के बारे में जानेंगे कि इस क्षेत्र में अभी तक सरकार द्वारा क्या-क्या किया जा चुका है।
अब अगर हम बात करें यहाँ पर खाद्य सुरक्षा की, कि क्या है खाद्य सुरक्षा, तो जैसे कि अभी हम देख रहे थे कि देश में कुपोषण की स्थिति निर्मित ना हो पाए, इसलिए सरकार ने खाद्य सुरक्षा के लिए बहुत सारे प्रबंध किए। खाद्य सुरक्षा अधिनियम बनाया गया और इस अधिनियम के अंतर्गत ऐसे कई नियम बनाए गए जिससे लोगों को वो जो भी भोजन मिल पा रहा है, जो भी खाद्यान्न मिल पा रहा है, वो सुरक्षित हो और स्वास्थ्य की दृष्टि से वो महत्वपूर्ण हो। अगर हम खाद्य सुरक्षा की बात करें तो यहाँ पर हम इसको तीन भागों में बांट कर देखते हैं। सबसे पहली बात हम देखते हैं कि खाद्य पदार्थों की उपलब्धता कितनी है। दूसरा हम देखते हैं कि खाद्य पदार्थ जो उपलब्ध है देश में वो सरकारी योजनाओं के द्वारा जनता तक पहुंच पा रहे हैं या नहीं, या उनको कैसे पहुंचाया जाना है। और तीसरा हम देखते हैं बाजार या फिर क्रय शक्ति। तो अगर हम भारत में खाद्य पदार्थों की उपलब्धता की बात करें तो इसमें हम सबसे पहले ये देखते हैं कि जो भी संतुलित आहार की श्रेणी में हम जिन अनाजों को रखते हैं, क्या वो अनाज हमारे देश में पर्याप्त मात्रा में आ, उनका उत्पादन हो पा रहा है? अगर नहीं हो पा रहा है तो उसके पीछे कारण क्या है? उन कारणों को पहले जानना और फिर उन जो भी कठिनाइयाँ आ रही हैं उत्पादन में उनको दूर करने का प्रयास करना। कई बार ये भी देखा जाता है कि बहुत सारे प्रयास करने के बाद भी कुछ वस्तुओं के, कुछ खाद्यान्नों के उत्पादन में सुधार नहीं हो पाता है। ऐसे कंडीशन में हम कुछ खाद्यान्नों का आयात भी करते हैं। दूसरा पहलू जो हम देख रहे हैं कि ये जो उपलब्ध खाद्यान्न है जो हमारे देश में है, उनका उत्पादन हुआ है, क्या वो सही तरीके से देश की जनता तक पहुंच पा रहे हैं? सरकार ने ऐसे बहुत सारी वितरण प्रणालियां बनाई हुई हैं जिससे वो देश की जनता को इन खाद्यान्नों को उपलब्ध कराती है। आगे हम इसके बारे में विस्तार से जानेंगे। और तीसरा जो पहलू है वो है कि क्या उन वस्तुओं का पर्याप्त बाजार है, यानी कि वो वस्तुएं क्या उत्पादक से बाजार तक पहुंच पा रही हैं, और क्या लोगों की क्रय शक्ति इतनी है, यानी कि उनके पास क्या इन वस्तुओं को खरीदने की क्षमता है, इतनी उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत है या इतना आ, उनको रोजगार मिल रहा है कि वो अपनी आय से इन खाद्यान्नों को खरीद पाएं। तो इन तीनों पहलुओं पर विचार करना खाद्य सुरक्षा के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण कार्य है। और साथ में हम देखते हैं कि अगर भारत की हम बात करें तो भारत में खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 लागू किया गया, जिसके अंतर्गत अभी तक हमने खाद्य सुरक्षा से संबंधित जो बातें देखी, जिन कठिनाइयों के बारे में हमने देखा, उन सभी पर विचार विमर्श किया गया है। और अगर हम केवल छत्तीसगढ़ राज्य के बारे में बात करें तो छत्तीसगढ़ राज्य ने भी अपने राज्य के लोगों को संतुलित आहार और पोषित आहार देने के लिए खाद्य सुरक्षा अधिनियम बनाया है, जिसके अंतर्गत हमेशा ये सुनिश्चित किया जाता है कि लोगों की खाद्यान्न की जो आवश्यकताएँ हैं राज्य के लोगों की, वो पूरी हो पा रही है नहीं, उत्पादन सही मात्रा में हो पा रहा है या नहीं, और अगर नहीं हो पा रहा है तो उसके पीछे क्या कारण है। आप समय-समय पर देखते होंगे कि कृषि को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार बहुत सारी योजनाएँ लाती है। कई बार ऋण मुक्ति के लिए ऋण माफ कर दिया जाता है, बीज और खाद जो है उनको रियायती दरों पर दिया जाता है, उनकी फसल के अच्छे मूल्य उनको दिए जाते हैं। तो ऐसे बहुत सारे प्रयास किए जाते हैं और लगातार ये कोशिश की जाती रही है कि जो लोग हैं उन, उनके पास संतुलित आहार जो है, पोषित आहार जो है वो पर्याप्त मात्रा में पहुंच सके। अब अगर हम भारत में खाद्यान्न उपलब्धता की बात करें तो इसका सीधा-सीधा संबंध होता है कि खाद्यान्न उत्पादन की क्या स्थिति है। अगर खाद्यान्न उत्पादन की स्थिति अच्छी है तो जाहिर सी बात है कि हर एक व्यक्ति तक, हर अंतिम व्यक्ति तक खाद्यान्न की उपलब्धता करवाई जा सकती है, यानी वहां तक हर अंतिम व्यक्ति तक जो पोषित आहार है वो पहुंचाया जा सकता है। आज़ादी के समय जैसे कि हमने देखा कि भारत में कृषि व्यवस्था बहुत अच्छी नहीं थी, उस समय सभी लोगों को अनाज, सभी लोगों को संतुलित भोजन मिल पाना काफ़ी मुश्किल था। लेकिन धीरे-धीरे जैसे-जैसे कृषि के क्षेत्र में क्रांति आती गई, ये स्थिति थोड़ी सी सुधरती गई। और अगर हम बात करें लगभग 70 के दशक में, तो वहाँ पर कृषि की स्थिति में पहले से काफ़ी ज़्यादा सुधार आ गया था। यहाँ अगर हम एक तुलना करें तो आज़ादी के समय कृषि उत्पादन की जो स्थिति थी उससे लगभग 4 गुना वृद्धि हो चुकी थी। यानी अब देश के प्रत्येक व्यक्ति को संतुलित आहार पहुंचाए जाने के लक्ष्य तक हम पहुंच चुके थे। और इसके साथ-साथ हम जो सामान्य जिस अनाज का हम प्रयोग करते हैं, पतले अनाज का, उसके साथ-साथ मोटे अनाजों के उत्पादकता में भी हम पर्याप्त सफलता अब तक प्राप्त कर चुके थे। आज भी हम देख रहे हैं कि जो पतले अनाज हैं उनके साथ-साथ मोटे अनाजों की डिमांड भी काफ़ी बढ़ रही है। और आज भी लगातार ये प्रयास किया जाता रहा है कि जिन अनाजों की डिमांड बहुत ज़्यादा थी उनके साथ-साथ अब हम मोटे अनाजों की पैदावार में भी उसको भी हम बढ़ाने के लिए काफ़ी प्रयास कर रहे हैं। यानी भारत अब अनाज उत्पादकता में काफ़ी आत्मनिर्भर हो चुका है। पहले हम खाद्यान्न के लिए जिन अनाजों का आयात करते रहे हैं, उन पर भी काफ़ी हद तक हम रोक लगा चुके हैं, क्योंकि वो सारे अनाज हम अब भारत में उनका उत्पादन कर रहे हैं। तो धीरे धीरे कृषि के क्षेत्र में जो क्रांति आई, उससे न केवल कृषि उत्पादकता में वृद्धि हुई, बल्कि देश के सभी लोगों तक संतुलित आहार और पोषित आहार पहुँचाने का सरकार का जो लक्ष्य था, वो भी पूर्ण हुआ है। तो आइए देखें वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर वर्ष 2011 तक प्रति व्यक्ति खाद्यान्न की उपलब्धता की क्या स्थिति है।
भारत में खाद्यान्न उत्पादन एवं उसकी उपलब्धता। वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन, जनसंख्या मिलियन में 363.2, खाद्यान्न का उत्पादन मिलियन टन 48.1, कुल आयात या निर्यात मिलियन टन प्लस 4.8, कुल उपलब्ध खाद्यान्न मिलियन टन 52.9। ईयर 1961 जनसंख्या 442.4 मिलियन, खाद्यान्न का उत्पादन 72 मिलियन टन, कुल आयात एवं निर्यात 3.5 मिलियन टन, कुल उपलब्ध खाद्यान्न 75.5 मिलियन टन। 1971 जनसंख्या 551.3 मिलियन, खाद्यान्न का उत्पादन 94.9 मिलियन टन, कुल आयात अथवा निर्यात 2.0 मिलियन टन, कुल उपलब्ध खाद्यान्न 96.9 मिलियन टन। 1981 जनसंख्या 688.5 मिलियन, खाद्यान्न का उत्पादन 113.4 मिलियन टन, कुल आयात अथवा निर्यात 0.7 मिलियन टन, कुल उपलब्ध खाद्यान्न 114.1 मिलियन टन। 1991 जनसंख्या 851.7 मिलियन, खाद्यान्न का उत्पादन 154.3 मिलियन टन, कुल आयात अथवा निर्यात माइनस पॉइंट वन मिलियन टन, कुल उपलब्ध खाद्यान्न 154.2 मिलियन टन।
2001 जनसंख्या 1033.2 मिलियन, खाद्यान्न का उत्पादन 172.2 मिलियन टन, कुल आयात अथवा निर्यात माइनस टू मिलियन टन, कुल उपलब्ध खाद्यान्न 169.3 मिलियन टन। 2010 जनसंख्या 1185.8 मिलियन टन, खाद्यान्न का उत्पादन 190.8 मिलियन टन, कुल आयात अथवा निर्यात माइनस टू मिलियन टन, कुल उपलब्ध खाद्यान्न 188.6 मिलियन टन। ईयर 2011 जनसंख्या 1201.9 मिलियन, खाद्यान्न का उत्पादन 213.9 मिलियन टन, कुल आयात अथवा निर्यात माइनस टू मिलियन टन, कुल उपलब्ध खाद्यान्न 211 मिलियन टन।
धीरे धीरे जब ये देखा गया कि रोटी, कपड़ा और मकान में अनिवार्य आवश्यकताओं में रोटी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, सबसे पहले तो इंसान का पेट भरना चाहिए और उसके लिए ज़रूरत है कृषि के क्षेत्र में सुधार लाना। तो तात्कालिक सरकार ने बहुत सारे ऐसे प्रयास किए जिससे लगातार जो कृषि की व्यवस्थाएँ थी वो सुधरती गई और भुखमरी की जो स्थिति थी वो पहले की अपेक्षा थोड़ी सी कम होती गई। यहाँ पर अगर हम बात करें पतले अनाज और मोटे अनाज की, तो पतले अनाजों का उत्पादन तो काफ़ी तेज़ी से बढ़ा, लेकिन मोटे अनाज की ओर क्योंकि किसी ने बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया तो उनके उत्पादन में फिर भी कमी बनी रही। हालाँकि पतले अनाज जो होते हैं वो खाने में स्वादिष्ट होते हैं, लेकिन स्वास्थ्यवर्धक अगर हम देखें तो मोटे अनाज ही होते हैं। आइए देखें कि मोटे अनाज के अंतर्गत किन-किन अनाजों को हम शामिल करते हैं।
भोजन में सम्मिलित अनाज जिसे तीन भागों में बांटा गया, पहला खाद्य तेल, दूसरा अनाज और तीसरा दालें। अनाज को दो भागों में बांट दिया गया, मोटे अनाज और पतले अनाज। मोटे अनाज में शामिल किया गया ज्वार, रागी, बाजरा और अन्य मोटे अनाज। पतले अनाज में शामिल किया गया चावल और गेहूँ। मोटे अनाजों में ज्वार, रागी, मक्का, कोदो आदि अनाज सम्मिलित हैं और बहुत लोग मोटे अनाजों को हीन दृष्टि से देखते हैं। वे समझते हैं कि खुरदुरे अनाज हैं और गरीबी का आहार है। वास्तव में ये पोषक तत्वों से परिपूर्ण होते हैं। देश के शुष्क भागों में रहने वाले लोगों का यह प्रमुख आहार है।
प्रति व्यक्ति प्रतिदिन खाद्यान्न उपलब्धता वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन तीन सौ निन्यानवे ग्राम प्रति व्यक्ति प्रतिदिन खाद्यान्न की उपलब्धता। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे चार सौ छियानवे ग्राम प्रति व्यक्ति प्रतिदिन खाद्यान्न की उपलब्धता। वर्ष 2011 चार सौ इक्यासी ग्राम प्रति व्यक्ति प्रतिदिन खाद्यान्न की उपलब्धता।
तो आपने देखा कि वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन से 2011 तक प्रति व्यक्ति खाद्यान्न की उपलब्धता क्या थी। यहाँ पर हम जिन चीज़ों की बात कर रहे हैं वो मुख्य रूप से अनाज से ही संबंधित है, चाहे वो दाल हो, गेहूँ हो, धान हो या तेल हो, इन सब की उपलब्धता की बात करें। लेकिन जब हम बात करते हैं पौष्टिक आहार की, तो उनमें हम केवल अनाज को ही शामिल नहीं करते, बल्कि हम कुछ अन्य खाद्य पदार्थ जैसे दूध, दही, अंडा, फल, सब्जी, इनको भी शामिल करते हैं। तो इनको सुचारू रूप से और संतुलित रूप से प्रति व्यक्ति तक पहुंचाने की क्या स्थिति है, क्या इस पर कदम उठाए गए हैं सरकार के द्वारा, इसके बारे में हम जानें। हमने देखा कि किस प्रकार सरकार ये प्रयास करती है, लगातार ये कोशिश करती है कि हमारे देश के राज्य की जो फसलें हैं वो समय के अनुसार उनका उत्पादन जो है वो बहुत अच्छे तरीके से हो। और इसलिए हमने देखा कि किस प्रकार सरकार लगातार अच्छे बीज, अच्छी खाद लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करती है। लेकिन क्या सिर्फ अच्छा खाद्यान्न उपलब्ध हो जाए, यानी कि कृषि अच्छी हो जाए, अनाज अच्छा हो जाए, यहाँ तक ही खाद्य सुरक्षा का उद्देश्य पूरा हो जाता है? शायद नहीं। अनाज की उपलब्धता तो हो गई, लेकिन अब इन खाद्यान्नों को, इन अनाजों को लोगों तक कैसे पहुंचाया जाए, इसके लिए भी सरकार लगातार प्रयास करती रहती है। और खाद्य की उपलब्धता सुनिश्चित करने के बाद खाद्य की पहुंच सुनिश्चित करना भी सरकार अपना एक महत्वपूर्ण कर्तव्य मानती है। इसीलिए सरकार बहुत सारी योजनाओं के साथ कार्य करती है। आइए देखें वो कौन-कौन सी योजनाएं हैं जो खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने का कार्य करती हैं। जिसमें सबसे पहली योजना हम देखते हैं पीडीएस यानी कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सार्वजनिक वितरण प्रणाली। दूसरी योजना को हम जानते हैं आईसीडीएस सिस्टम यानी इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सिस्टम, एकीकृत बाल विकास योजना के नाम से। और यहीं पर तीसरी योजना जो खाद्य सुरक्षा के अंतर्गत चलाई जाती है वो है एमडीएम यानी मिड डे मील, मध्यान्ह भोजन योजना, जिससे आप सभी परिचित होंगे।
तो अगर हम सबसे पहले बात करें पीडीएस की, यानी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जिसे हम हिंदी में कहते हैं सार्वजनिक वितरण प्रणाली। पीडीएस की अगर हम बात करें तो ये सरकार की एक बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है, जिसमें वो निरंतर ये प्रयास करती है कि ये जो खाद्यान्न है, ज़रूरत की जो चीज़ें हैं, जैसे गेहूं है, चावल है, चीनी है, तेल है, इन चीज़ों को कम से कम सभी व्यक्तियों तक उनकी जो ज़रूरत की जो मात्रा है, पर्याप्त मात्रा में उन तक पहुंचाया जाए। तो आप देखते होंगे कि आपके गांव के आसपास, आपके शहर में कहीं ना कहीं ये पीडीएस की जो दुकानें होती है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली से संबंधित जो दुकानें होती है, जिसे हम सरकारी राशन की दुकान या कोटा भी कहते हैं, ये आपके गांव में होगा, आपके शहरों में भी होगा, जहां आप देखते होंगे कि यहाँ से अगर आपको खाद्यान्न प्राप्त करना है, अनाज प्राप्त करना है, तो पूरी प्रक्रिया के साथ पहले सरकार आपके लिए राशन कार्ड बनवाती है। राशन कार्ड में आप देखते होंगे कि आपके परिवार के सदस्यों के नाम उसमें लिखे गए रहते हैं। इसका सबसे बड़ा कारण ये होता है कि सरकार ये चाहती है कि किसी परिवार में जितने सदस्य हैं उन सदस्यों के अनुसार उस परिवार को अनाज जो है वो उनका वितरण किया जाए। यानी एक व्यक्ति को जितनी मात्रा में भोजन की, जितने मात्रा में अनाज की आवश्यकता होती है, उतनी मात्रा जरूर सभी व्यक्तियों को मिल पाए, ये सुनिश्चित करने के लिए राशन कार्ड बनवा दिया जाता है। और फिर आप सार्वजनिक वितरण प्रणाली के जो दुकानें होती हैं, राशन की जो दुकानें होती हैं, वहाँ जाकर आप बहुत आसानी से हर महीने जो भी वहाँ पर अनाज की उपलब्धता होती है वो आप वहाँ से बहुत आसानी से ले सकते हैं। यहाँ अगर हम बात करें कि ये जो पीडीएस की दुकानें होती है, यहाँ पर राशन का जो सामान है, गेहूं, चावल और जो अनाज वहाँ पर मिलते हैं, वो आता कहाँ से है, तो यहाँ पर हम एक नया नई जानकारी प्राप्त करेंगे जो है एफसीआई यानी फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के बारे में। वास्तव में इन सभी राशन की दुकानों में जो राशन आता है वो एफसीआई के जो गोडाउन होते हैं वहाँ से आता है। और एफसीआई की अगर हम बात करें तो एफसीआई हर उस राज्य से गेहूं और चावल को खरीद लेती है जहां पर अतिरिक्त उत्पादन हुआ रहता है। आप देखते हैं कि पूरे देश में मौसम का जो हाल होता है वो एक सा नहीं रहता है। कुछ राज्य ऐसे होते हैं जहां मानसून सही समय पर आता है, अच्छी बारिश होती है, यानी जिस समय बारिश होनी चाहिए उस समय ही होती है और वहाँ फसल बहुत अच्छी होती है। कुछ राज्य ऐसे होते हैं जिनके बारे में आप टीवी में अक्सर सुनते होंगे कि कहीं पे अकाल पड़ गया, कहीं सूखा पड़ गया, कहीं असमय बारिश हो गई, कहीं ओलावृष्टि हो गई, तो वहाँ की फसल खराब हो जाती है।
तो ऐसे राज्य जहाँ पर फ़सल बहुत अच्छी होती है या अतिरिक्त उत्पादन होता है, वहाँ से सरकार उन राज्यों से खरीद लेती है अनाज को और एफसीआई यानी कि फ़ूड कॉरपोरेशन ऑफ़ इंडिया के गोडाउन में, जो कि हर राज्य में होता है, वहाँ पर वो उसको स्टोर करके रखती है। और इन एफसीआई के गोडाउन से फिर सार्वजनिक वितरण प्रणाली की जो दुकानें होती हैं, वहाँ पर इन फ़ूड की सप्लाई की जाती है। यहीं पे हम एक बात ये भी जान लें कि कई बार एफसीआई इसलिए भी अतिरिक्त स्टॉक करके रखती है फ़ूड का, ताकि जिसको हम बफर स्टॉक कहते हैं। तो बफर स्टॉक रखने के पीछे सरकार का उद्देश्य ये होता है कि मान लीजिए कोई ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाए कि कहीं बाढ़, सूखा या अन्य किसी कारण से, जैसे हमने पिछले अध्याय में पढ़ा कि अकाल पड़ने जैसी स्थिति आ जाती है, तो ऐसी कंडीशन में फिर ये जो स्टोर बफर स्टॉक करके रखा हुआ माल है, इसको निकाल कर फिर हम आपातकाल में हम इनको यूज़ कर सकें। तो ये पूरा का पूरा एक चैनल होता है जो किसानों से जो उनका उत्पादन होता है, अनाज होता है, उसको फिर कहीं ना कहीं जनता तक पहुंचाने का कार्य पीडीएस के माध्यम से सरकार करती है। दूसरी योजना के बारे में हमने सुना जिसे नाम दिया गया है ICDS, integrated child development system, एकीकृत बाल विकास योजना। अब क्योंकि बाल विकास योजना की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम बच्चों के विकास की बात कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उन महिलाओं को भी हम यहाँ पर जोड़ते हैं जो गर्भवती महिलाएँ हैं, जो शिशु को जन्म देने वाली हैं, या ऐसी माताएँ हैं जिन्होंने अभी शिशु को जन्म दिया है, छोटे जिनके बच्चे हैं, क्योंकि वो उनको दूध पिलाती हैं तो उनको भी, उन माताओं को भी स्वस्थ रखना जरूरी होता है। अगर वो माताएँ स्वस्थ रहेंगी तो उनके जो छोटे शिशु, छोटे जो बच्चे हैं, वो भी स्वस्थ रहेंगे। तो यहाँ पर सरकार लगातार ये प्रयास करती है कि जो छः माह से छः वर्ष तक की आयु के जो बच्चे हैं और उनकी जो माताएँ हैं, उनको कम से कम इतना पोषित आहार मिल पाए कि कुपोषण का शिकार होने से वो बच जाए। लगातार इस योजना के अंतर्गत ये प्रयास किया जाता है कि उन बच्चों का नियमित टीकाकरण होता रहे, क्योंकि जन्म से लेकर कुछ महीनों तक हम देखते हैं कि लगातार बच्चों को का टीकाकरण कराया जाता है ताकि भविष्य में जो भी बीमारियां होने वाली हैं उन बीमारियों से बच्चों को बचाया जा सके। और साथ ही साथ आप देखते होंगे कि आंगनबाड़ी केंद्रों में लगातार इन बच्चों का और उनकी माताओं का स्वास्थ्य परीक्षण भी होता है।
वजन त्योहार और इस तरह के बहुत सारे ऐसे त्योहार चलाए जाते हैं आंगनबाड़ी केंद्रों में, जिससे समय-समय पर बच्चों का वजन नाप लिया जाता है, उनके पोषण की स्थिति नाप ली जाती है और ये पता लगा लिया जाता है कि बच्चा अपनी आयु के अनुरूप पोषित है या नहीं है, उसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कुपोषण तो नहीं है। अगर कुपोषण जैसे कोई लक्षण पाए जाते हैं तो फिर उनमें जो भी प्रॉब्लम है, जो कारण है कुपोषण के, उसको दूर करने का प्रयास भी वहीं पर किया जाता है। इसी योजना के अंतर्गत हम देखते हैं, क्योंकि ये बात तो हम सब जानते हैं कि बच्चे का जो विकास होता है वो एक से पाँच वर्ष तक की आयु में उसके मस्तिष्क का लगभग नब्बे प्रतिशत विकास हो जाता है। तो इस एज में उसको संतुलित आहार, पोषित आहार मिलना बहुत ज़रूरी होता है। और यही कारण है कि आईसीडीएस की जो योजना है इसमें पूरा पूरा फोकस किया जाता है छः माह से छः वर्ष तक के बच्चों के डेवलपमेंट के लिए, ताकि इनके प्रारंभिक अवस्था का जो विकास है वो अच्छी तरह से हो सके, ताकि लंबे समय तक आगे चल के भी इनका शरीर स्वस्थ बना रहे, इनका मस्तिष्क का जो विकास है, डेवलपमेंट है, वो सही तरीके से होता रहे। अगर यहाँ पर हम बात करें कुछ आंकड़ों की तो हम देखते हैं कि एनआईएन के जो आंकड़े हैं वो थोड़े से यहाँ पर हमको गड़बड़ नज़र आते हैं, क्योंकि इनके आंकड़ों की अगर हम बात करें तो लगभग तिरालीस प्रतिशत बच्चे ऐसे पाए गए हैं जो कुपोषण का शिकार हैं। तो बहुत अच्छी बात हम यहाँ पर ये नहीं कह सकते कि इतनी सारी योजनाओं को चलाने के बाद भी कहीं ना कहीं बच्चों में, गर्भवती महिलाओं में और शिशुओं में इस तरह के जो कुपोषण की स्थिति देखी गई है, तो खाद्य सुरक्षा के दृष्टिकोण से अभी भी एक गंभीर मसला हम इसको कह सकते हैं। इन्हीं सब परेशानियों को देखते हुए या इनका हल ढूंढते हुए एमडीएम योजना चलाई गई, मिड डे मील यानी कि मध्याह्न भोजन की योजना चलाई गई, जिसके बारे में आप सभी बहुत बेहतर तरीके से जानते होंगे। आप भी जब प्राइमरी या मिडिल स्कूल में होंगे तो आपने देखा होगा कि विद्यालयों में आपको एक अच्छा आहार पर डे के हिसाब से अलग-अलग मेनू जो डिसाइडेड रहता है उसके हिसाब से आपको बहुत अच्छा आहार मिलता रहा होगा जब आप प्राइमरी और मिडिल क्लासेस में रहते होंगे। तो इस पूरी योजना का उद्देश्य सरकार का ये था कि 6 से 14 वर्ष तक की आयु के बच्चों को कम से कम ऐसा संतुलित आहार, ऐसा पोषित आहार दिया जा सके जिससे उनके उम्र के अनुसार उनके शरीर का और उनके मस्तिष्क का भी अच्छा विकास हो सके। और अगर हम मिड डे मील योजना की बात करें तो पूरे भारत में, भारत के सभी राज्यों में ये योजना आ, सभी स्कूलों में अभी भी उपलब्ध है। आ, तो ये हमने बात की उन योजनाओं की जो खाद्य सुरक्षा के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए सरकार के द्वारा लगातार चलाई जा रही हैं। काफ़ी हद तक इनके उद्देश्यों को प्राप्त भी कर लिया गया है, लेकिन पूरी तरीके से इनके उद्देश्यों को प्राप्त नहीं किया जा चुका है।
और लेकिन इनका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है, इसलिए ये योजनाएं लगातार जारी हैं। अब हम बात करें खाद्यान्न जो है, खाद्य पदार्थ जो है, उनके क्रय शक्ति की और उनके बाजार की। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि अगर हम बाजार या क्रय शक्ति की बात करें तो ये किसके लिए हम बात कर रहे हैं? ये हम उपभोक्ताओं के लिए बात कर रहे हैं, जिसे हम कह सकते हैं आम जनता, जो भोजन का उपभोग कर रहे हैं वो उपभोक्ता है। इसको अगर हम दो भागों में बांट कर समझें तो शायद हम बेहतर समझ पाएंगे। हमारे पास दो तरह के उपभोक्ता होते हैं, उन्हें हम कृषक वर्ग और गैर कृषक वर्ग में अगर बांट दें तो एक वर्ग जो कृषक वर्ग होता है वो तो खुद ही अपने अनाज उपजाता है और खुद ही उन उसका उपभोग करता है, तो उसको बहुत ज़्यादा दूसरे पर डिपेंड नहीं रहना पड़ता। लेकिन एक परिस्थिति ये भी देखने को मिलती है कि ज़रूरी नहीं है कि एक किसान जो है वो सब तरह के अनाज उपजा ले, तो जिस अनाज को वो का वो उत्पादन करता है उसका वो उपभोग करता है और बाकी चीज़ों के लिए वो भी बाजार पर निर्भर रहता है। लेकिन एक हम कह सकते हैं कि एक कृषक वर्ग होता है जो बहुत ज़्यादा बाजार पे या सरकार की योजनाओं पर डिपेंड नहीं रहता। दूसरे वर्ग की हम बात करें तो वो होता है गैर कृषक वर्ग। उसके पास किसी प्रकार की कोई कृषि भूमि नहीं रहती, वो कहीं ना कहीं नौकरी करता है, कोई अन्य बिजनेस करता है, लेकिन कृषि से उसका कोई लेना देना नहीं रहता। यानी कि वो इस तरह के खाद्यान्न के लिए पूरे की पूरी तरह या तो बाजार पे निर्भर करेगा, यानी कि खरीद के खाएगा, और या फिर उसकी क्रय शक्ति अगर कम है। यहाँ पे भी दो प्रकार के उपभोक्ता हो सकते हैं। एक ऐसे गैर कृषक उपभोक्ता जो जिनकी क्रय शक्ति अच्छी होती है, यानी उनके पास इतनी आय होती है कि वो अपनी ज़रूरत के जो भी अनाज है उसको खरीद सकते हैं। दूसरे उपभोक्ता ऐसे होते हैं जो गैर कृषक होते हैं और उनकी क्रय शक्ति भी बहुत कम या ना के बराबर होती है, वो खरीद के अनाज खा भी नहीं सकते। ऐसे जो गैर कृषक उपभोक्ता होते हैं वो पूरे के पूरे तरीके से सरकार के द्वारा चलाई गई योजनाओं पर निर्भर करते हैं। ओवरऑल कैसे भी उनको अनाज की उपलब्धता हो, चाहे वो कृषि करके अनाज उत्पादन करें और उसका उपभोग करें, या फिर वो बाजार से खरीदें और या फिर वो आ, सरकार की योजनाओं पर निर्भर है, लेकिन कहीं ना कहीं खाद्यान्न की उपलब्धता सुनिश्चित करना सरकार का एक कर्तव्य माना जाता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि सरकार के द्वारा और बहुत सारी जो ऐसे विभाग हैं जो लगातार लोगों के पोषण पर, उनको मिलने वाली कैलोरीज पर, उनके स्वास्थ्य पर नज़र टिकाए हुए रहते हैं कि सब चीज़ सही शॉट चल रहा है या नहीं। तो उन्होंने कुछ कैलोरीज निर्धारित कर दी है कि एक व्यक्ति को प्रतिदिन कितनी कैलोरी की ज़रूरत होती है। और यहाँ पर भी व्यक्ति को ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में बांट दिया गया। ऐसा मान लिया गया कि शहरी क्षेत्र के जो लोग होते हैं उनका फिजिकल वर्क थोड़ा कम होता है, वो या तो ऑफिस जॉब करते हैं या कोई बिजनेस करते हैं या जो भी काम करते हैं, लेकिन फिर भी गांव के जो लोग होते हैं उनसे फिजिकल एक्टिविटी जो है वो शहर के लोगों की कम होती है। और ऐसी कंडीशन में ये मान लिया गया है कि शहर का अगर एक व्यक्ति है तो उसके रिक्वायरमेंट पर डे 2100 कैलोरीज की होनी चाहिए, और वहीं पे अगर एक ग्रामीण व्यक्ति है, गांव का एक व्यक्ति है, एक व्यस्क है, तो उसके जो रिक्वायरमेंट कैलोरीज की है वो 2400 कैलोरी की होनी चाहिए। अब अगर इतनी कैलोरीज उनको नहीं मिल पा रही है उनके खाने में, तो कहीं ना कहीं वहाँ पर कुपोषण की स्थिति बन सकती है। कैसे इस स्थिति को दर्शाया जाता है, आइए हम इसको एक ग्राफ के द्वारा देखें।
ग्रामीण भारत में कैलोरी की मात्रा प्रति व्यक्ति के आधार पर अगर हम एक ग्राफ बनाएं तो यहाँ हम देख रहे हैं कि रेखा ओ एक्स अक्ष पर खाद्य पर व्यय प्रतिशत दिया गया है और रेखा ओ वाई पर कैलोरी की खपत दी गई है। यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रथम वर्ग जो है वो खाद्य पर व्यय 25 प्रतिशत करता है और उसको 1624 कैलोरी प्राप्त होती है। दूसरा वर्ग खाद्य पर व्यय 25 प्रतिशत करता है और उसको 1900 किलो कैलोरी प्राप्त होती है। वैसे ही तीसरा वर्ग 25 प्रतिशत जो खाद्य पर व्यय करता है उसको इक्कीस किलो कैलोरी प्राप्त होती है और चौथा वर्ग जो खाद्य पर व्यय 25 प्रतिशत करता है उसको 2521 किलो कैलोरी प्राप्त होती है।
तो ग्राफ को आपने देखा कि किस प्रकार कुपोषण और सुपोषण की स्थिति को अलग-अलग दर्शाया जाता है। पोषण की स्थिति की अगर हम बात करें तो हम देखते हैं कि बहुत सारे स्वास्थ्य संगठन, स्वास्थ्य संस्थाओं के द्वारा ये निश्चित कर दिया जाता है कि किस आयु वर्ग के लोगों के लिए जो कैलोरीज है वो क्या है, वजन जो है वो लगभग कितना होना चाहिए, हाइट जो है वो किस तरह की होनी चाहिए, इसका एक पूरा चार्ट बना दिया गया। यहाँ अगर हम बात करें एक वैज्ञानिक पद्धति की, जिसके आधार पर ये सुनिश्चित किया जा सकता है कि कोई व्यक्ति पोषित है या कुपोषित है, तो हम बीएमआई चार्ट का उपयोग, उपयोग भी कर सकते हैं।
और बीएमआई के फॉर्मूले के द्वारा भी हम ये पता लगा सकते हैं कि कोई व्यक्ति सुपोषित है या फिर कुपोषित है। तो आइए जाने बीएमआई क्या है, बीएमआई के बारे में हम जाने। यहाँ पर बीएमआई का फुल फॉर्म है बॉडी मास इंडेक्स, जिसे हम हिंदी में कहते हैं शरीर द्रव्यमान सूचक। इन आंकड़ों पर अगर हम नज़र डालें तो वैसे वास्तव में यहाँ पर जो फॉर्मूला बताया गया है बीएमआई की कैलकुलेशन का, वो डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा भी प्रमाणित है, इसलिए हम इसको वैज्ञानिक पद्धति मान लेते हैं। और इसके लिए हम किस फॉर्मूले का प्रयोग करते हैं, आइए देखें। बीएमआई ज्ञात करने के लिए हमारा फॉर्मूला होता है बीएमआई इक्वल टू शरीर का वजन किलोग्राम में बटे लंबाई गुणित लंबाई मीटर में। और इसको हम एक एग्जांपल से समझें तो हम देखते हैं कि यहाँ पर एक नाम दिया गया है, फीमेल नेम है ये रानी, और इसका इसकी आयु हम देखें तो 15 वर्ष 6 माह है और लंबाई है इसकी 1 मीटर 34 सेंटीमीटर और वजन दिया गया है 26 किलोग्राम। अब बीएमआई से हम कैलकुलेट करें ये जो रानी है ये पोषित है कि कुपोषित है। तो फॉर्मूले पर अगर हम ये सारे डेटा को फिट करें तो हम देखते हैं कि ये हो जाएगा BMI equal to 26 divided by 1.34 into 1.34 और इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो हमारा आंसर आएगा 14.52, यानी बीएमआई हमको 14.52 मिला। अब हम ये कैसे पता लगाएंगे कि ये जो रानी है ये पोषित है कि कुपोषित है? तो आइए हम बीएमआई से रिलेटेड एक चार्ट देखें। तो इस चार्ट में आपने देखा कि मिनिमम जो वैल्यू है वो 18 पॉइंट समथिंग होनी चाहिए, जो कि रानी की नहीं है, यानी ये मान लिया जाएगा कि रानी जो है वो कुपोषित है। अब इसके कारणों का पता लगाया जाएगा कि क्या ऐसा कारण है, क्यों उसको संतुलित भोजन नहीं मिल पा रहा है, क्यों वो कुपोषण का शिकार हो रही है, और फिर जो उसकी ज़रूरतें हैं उसको पूरा करते हुए कोशिश किया जाएगा कि उसके कुपोषण को दूर किया जाए। एक्चुअली देखा जाए तो बहुत सारे देश, एक बहुत बड़ी जनसंख्या है, अगर हम बात करें यहाँ पर तो 30 से 40 प्रतिशत जनसंख्या देश की ऐसी है जो कहीं ना कहीं दिखते तो पोषित हैं, लेकिन इनके अंदर कहीं ना कहीं आ, सभी पोषक आहार, सभी विटामिन मिनरल्स जो होने चाहिए वो नहीं होते हैं और ये कुपोषण की श्रेणी में आ जाते हैं। तो इसका पता लगाना और इसका रोकथाम करना कहीं ना कहीं सरकार का भी उत्तरदायित्व है। इसलिए बहुत सी ऐसी योजनाएं चलाई जाती है जिससे एक तो उनको उनके पोषण को बनाए रखा जाए और अगर वो कुपोषित है तो उसका पता लगाकर उनकी समस्याओं को दूर करने का प्रयास किया जाए। इस तालिका को देखिए और एनआईएन की एक रिपोर्ट को हम देखें तो एनआईएन की एक रिपोर्ट ये कहती है कि अकेले भारत में ही लगभग 35 प्रतिशत वयस्क ऐसे हैं जिनके बीएमआई 18.5 परसेंट से कम है और 13 परसेंट ऐसे हैं जिनके बीएमआई 25 परसेंट से ज़्यादा है। तो कहीं ना कहीं असंतुलन की स्थिति अभी भी देश में बनी हुई है। आ, लेकिन लगातार सरकार ये प्रयत्नशील रहती है, स्वास्थ्य विभाग भी लगातार प्रयास में रहता है कि कुपोषण जो एक बहुत गंभीर समस्या है देश के लिए उसको दूर करने का प्रयास किया जाए और इसी को ध्यान में रखते हुए खाद्य सुरक्षा का पूरा उद्देश्य निर्धारित किया गया है और इन उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए सरकार ने बहुत सारी योजनाएं बनाई हैं जो अभी भी संचालित है, जिसके बारे में हमने इस पूरे अध्याय में जाना।